मंगलवार को जनसुनवाई में रॉयल रेसिडेंसी जो महू से पीथमपुर रोड के बीच है, वहां के रहवासियों द्वारा कलेक्टर कार्यालय पहुंचकर अपनी समस्याएं बताई गई, जिसमें रहवासियों की प्रमुख समस्या बिजली को लेकर है। कॉलोनाइजर राकेश अग्रवाल पर आरोप लगाते हुए बताया कि यह कॉलोनी को ग्राम पंचायत के अधीन नहीं किया गया और अवैध कमाई का जरिया बना रखा है। मध्य प्रदेश इलेक्ट्रिकल बोर्ड की बिजली यहां नहीं आने दी गई। अवैध कनेक्शन से 500 मकानों में बिजली सप्लाई की जा रही है। सात रुपए पचहत्तर पैसे प्रति यूनिट की दर से वसूली की जा रही है। वसूली के लिए बाउंसर्स के नाम पर गुंडे रखे गए हैं और साथ ही असुरक्षा का माहौल है। गर्मी में पानी सप्लाई नहीं होता, पानी खरीदना पड़ता है। यह जानकारी देते हुए रहवासियों ने कॉलोनाइजर को 2011 में एनओसी मिलने पर भी सवाल उठाए, क्योंकि कॉलोनी तो आज भी अधूरी है। यह सभी समस्याओं से अवगत कराते हुए रहवासियों ने कलेक्टर के नाम का ज्ञापन एडीएम को सौंपा और जल्द से जल्द इसका निराकरण करने की मांग की।
जबकि कॉलोनी में अभी तक ना तो बिजली है, ना सड़कें पूरी है, ना पानी है, ना बाउंड्री वॉल है, ना नाला पक्का है, ना एक भी मतलब गार्डन उसको उसने डेवलप किया यानी हाँ पानी की टंकी नहीं है, जो बनी है वो जर्जर पड़ी है, उसमें पानी नहीं आता। यानी पूरी समस्याएं जहाँ पे पड़ी हैं, उसने 2011 में एसडीएम कार्यालय से एनओसी कैसे ले ली?